कानपूर में बीजेपी नेता की पिटाई मामले में पुलिस ने 21 अगस्त को दो एफायार दर्श कर ली है पहली एफायार कथित तौर पर नेता के साथ मिली महिला और उसके पती के खिलाफ की गई है दूसरी FIR BJP नेता मोहित सोनकर के खिलाफ दर्श की गई है मामले में अब तक पांच लोगों को गृफतार भी कर लिया गया है बता दे मोहित सोनकर कानपुर बुंदेलखंड इलाके के शेत्रिय मंत्री रहे है फुलिस के मताबिक 20 अगस्त को कानपुर के जूही इलाके में मोहित सोनकर के परिवार ने उन्हें कतित तौर पर एक महिला के साथ गाड़ी में देख लिया पतनी के साथ मोहित की सास और अन्य ससुराल वाले वहां मौजूद थे सभी ने मोहित को बीच सड़क पर ले जाकर चपल से पीटना शुरू कर दिया खबरों के मताबिक जिस महिला के साथ मोहित सोनकर को पकड़ा गया वो भी भाजपा से जूड़ी हुई है परिवार वालों ने कथे तौर पर महिला को कार से बाहर खीच लिया और उसके साथ मार पीट की बाद में सोनकर के परिवार के सदस्यों और महिला के बीच कहा सुनी हो गई और आसपास के लोगों ने मामला शान्त कर आया खबर है कि हातपाई में दो लोगों को मामूली चोटे आई है BJP नेता की पिटाई का वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर खुब वाईरल हो रहा है गटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वाईरल होते ही भाजपा के कानपुर बुंदेलखंड शेतर के मीडिया प्रभारी मोहित पांडे ने पुष्टी की है कि सोनकर पार्टी के नेता है उन्होंने ये भी बताया कि मोहित सोनकर फिलहाल पार्टी में कोई पद नहीं सम्हाल रही है बताने मोहित की शादी 6 साल पहले मोनी सोनकर से हुई थी दोनों के बीच रिष्टे कुछ अच्छे नहीं चल रहे थे देखते रहेए ललन टॉप यूपी शुक्रिया दी ललन टॉप मतलब आप की खबरें पढ़ने का एक्सपीरियंस बदलने वाली वेबसाइट यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद अब बारी है एप की ललन टॉप एप जो लाँच होते ही कुछ ही घंतों में बन गया था नमबर वन प्ले स्टोर से एंड्रोइड एप इंस्टॉल कीजिए और जोड़े रहिए ललन टॉप खबरों से अब एक ही जगह पर मिलेंगे पलिटिकल किस से ललन टॉप शो चुनावी कवरिज परताल और आसान भाषा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैट का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्लेय स्टोर पर जाईए और दीलल लंटॉप एप इंस्टॉल कीजिए